नीट की टॉपर हैं तनिष्का, उनसे बात करेंगे क्योंकि आज अखबारों में इनकी खबर भी छपी किस तरह से तनिष्का राजस्थान में ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़ाई करने के लिए पहुँची हैं और हरियाणा से वहाँ पे गई। तनिष्का मूल निवासी तो हरियाणा की है, लेकिन कोटा में खास तौर से कोचिंग के लिए शिफ्ट हो गई थी। तो तनिष्का हमारे साथ हैं। नीट के रिजल्ट्स आ गए। तनिष्का, बहुत बहुत बधाई पहले तो आपको, क्योंकि इस रिजल्ट का बहुत बेसब्री से इंतजार हो रहा था। बहुत मेहनत की होगी आपने, परिवार और शिक्षकों का प्रोत्साहन भी मिला होगा। जरा बताइए अपने सफर के बारे में।
मैम मेरे फादर तो गवर्नमेंट टीचर है और मेरी मम्मी भी गवर्नमेंट टीचर है। मेरे पेरेंट्स ने मुझे हमेशा मतलब इतना सपोर्ट किया और कभी भी ऐसा मार्क्स के लिए प्रेशराइज नहीं किया कि अगर मार्क्स कम आ जाते थे तो कभी ये नहीं बोलते थे ये गलत क्यों किया तूने, इसमें मार्क्स कम क्यों है। उल्टा अगर मुझे टेंशन भी होती थी तो वो लोग हमेशा यही बोलते थे कि तू भी मतलब हमें पता है तू अच्छा कर रही है, तेरे टीचर्स को भी पता है, तेरे को भी पता है, तू फिर इन मार्क्स के पीछे फालतू में टेंशन क्यों ले रही है, अगर तू अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट डालती रहेगी तो रिजल्ट पक्का आएगा।
बिल्कुल, और वाकई में आपने कहा जिस तरह से अब आपके पेरेंट्स ने भी आपको समझाया। अब मेहनत के बारे में ज़रा बताइए, क्योंकि जब भी सफलता मिलती है बिना मेहनत की तो नहीं मिलती। अब बहुत मेहनत की होगी जो हमारे छात्र देख रहे हैं आपको, क्योंकि नीट की पढ़ाई भी बहुत होती है।
मैम ऐसा नहीं है कि हम एक दिन हम, हम पंद्रह घंटे पढ़ लिए उसके बाद दो दिन तक कुछ पढ़ा ही नहीं, तो फिर ऐसा कंसिस्टेंटली आप थोड़ा पढ़ो बट ऐसा करो कि वो रोज रेगुलरली अपनी पढ़ाई को फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखो। मतलब हमें रोज अगर हमने लिख लिया कि हमें दो चैप्टर्स जब रिवीजन के टाइम हमें करने हैं तो रोज करने ही हैं, चाहे हम अगर अगर कोई ऐसे सर्कमस्टेंसेस हो गए कि हम नहीं कंप्लीट कर पा रहे तो उस टाइम अपना हंड्रेड परसेंट दे, मतलब कि हम अपना बेस्ट करें, जो वहाँ पे हमें जो कंडीशंस मिल रही है उसके सामने अपनी पढ़ाई को अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखो। रोज अपना सिंसियर सिंसियर अगर एफर्ट्स आप रोज कंसिस्टेंटली डालोगे तो रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आएगा।
बिल्कुल, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आएगा और आपका इतना बढ़िया प्रदर्शन रहा। तनिष्का, ये जानना चाहूंगी रिलैक्स करने के लिए क्या करते थे, क्योंकि पढ़ाई एक तरफ लेकिन मन मन अगर बहलाना हो तो तब आप क्या करते थे?
मैम रिक्रिएशन के लिए क्या तो मैं गाने सुन लेती थी या फिर अगर मुझे ज्यादा स्ट्रेस होता था तो पेरेंट्स या फिर मेरे जो स्कूल के दोस्त थे उन सबसे बात कर लेती थी तो मुझे रिलैक्स फील होता था।
बिल्कुल, मुझे एक सवाल ये भी आया था कि आपकी जो स्टडिंग की टेक्निक है उसके बारे में पूछूं आपसे, तो क्या आप वो नोट्स बनाते थे या आप कैसे पढ़ते थे, उस लिहाज से थोड़ा हमारे बताइए दर्शकों के लिए।
मैम मेनली तो मैंने एनसीईआरटी और जो Allen का जो स्टडी मटेरियल हमें जो प्रोवाइड किया गया किया गया था उसी पे ज्यादा फोकस किया था और जो क्लास में टीचर्स पढ़ाते थे, नोट्स बनवाते थे, मैं उसी उसी को ज्यादा रिवाइज करती थी। बायो में भी बनाए थे, फिजिक्स में भी और केमिस्ट्री में भी। मैम रेगुलर जब क्लास जाना होता है तब तो पाँच छह घंटे निकल जाते हैं आराम से, और वो हम कंसिस्टेंटली पढ़ेंगे तो ना ही तो ऐसा होगा कि हम पढ़ पढ़ के बोर हो जाएँगे। और रोज जो मतलब हमसे हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि क्लास का पूरा रिवाइज करो, उसके बाद अपना जो पुराना आपका कुछ बैकलॉग या फिर वीक चैप्टर्स रह गए हैं तो वो भी रिवाइज हो जाएँगे उस टाइम में। और, और जब फाइनल जब रिवीजन का टाइम था, मतलब लास्ट के फाइव फाइव से सिक्स मंथ्स में बोलूँ तो उस टाइम मैं दस बारह घंटे पढ़ती थी।
बिल्कुल। आखिर में तनिष्का, आगे का क्या प्लान है आपका?
मैम मुझे अ, सबसे पहले तो एम्स दिल्ली से एमबीबीएस करनी है, उसके बाद मुझे एमएस करनी है। मतलब अभी मैंने डिसाइड नहीं किया, बट क्या कार्डियो, न्यूरो या फिर ओंको, ये तीन ऑप्शंस है मेरे पास। जो चीज़ मुझे ज़्यादा फैसिनेट करेगी मुझे उसमें एमएस करनी है, उसके बाद फर्दर स्पेशलाइजेशन स्पेशलाइजेशंस भी करने हैं और अ, अच्छा डॉक्टर बन के कंट्री को सर्व करना है।
बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए तनिष्का।